Hi friends, welcome back to PK the green chef kitchen. So आज PK the green chef kitchen में हम बना रहे हैं Tawa soya chaap. ये एक वेजिटेरियन रेसिपी है, बहुत ही यमी लगती है, बहुत ही टेस्टी होती है, प्रोटीन रिच है। सोया खुद में बहुत प्रोटीन कंटेन करता है, तो आज हमने उसको एक तवा स्टाइल में बनाया है और ये as a snacks recipe, evening snacks recipe, as a starter recipe आप इसको ले सकते हैं। इसको अनियन और ग्रीन चटनी के साथ सर्व करेंगे। चलिए देखते हैं इसको हमें कैसे बनाना है। Tawa soya chaap बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है soya chaap. मार्केट में ईजिली soya chaap अवेलेबल होती है, वो आप लीजिए। यहाँ पर मैंने थ्री पीस लिए हैं, ये मेरे 400 ग्राम के अकॉर्डिंग थ्री पीस होंगे। सबसे पहले मैं इसको बॉईल करूँगी। तो हमने यहाँ पर पानी को गर्म कर लिया है और इसको इसमें ट्रांसफ़र कर दिया है। अब आपको जो चाप है ऑलरेडी सॉफ्ट होती है, आपको खाली मैक्सिमम टू मिनट्स के लिए इसको बॉईल करना है, उससे ज़्यादा फ्रेंड्स नहीं करना, नहीं तो ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगी। बट टू मिनट। तो जब तक हमारी चाप जो है वो बॉईल हो रही है, हम एक तरफ बना लेते हैं इसका कोटिंग। कोटिंग करने के लिए यहाँ पर मैं Hung Curd ले रही हूँ, या आप थिक कर्ड लीजिए। वन एंड हाफ टी स्पून मैं यहाँ पर थिक और Hung Curd कोई भी चीज़ है आपके पास वो यूज़ कर रही हूँ। इसमें डालिए Black Pepper थोड़ा सा, वन फोर टी स्पून के अकॉर्डिंग Black Pepper. Deggi Mirch कलर के लिए यूज़ कर रहे हैं वन टीस्पून। उसके बाद जाएगा coriander powder half teaspoon, cumin powder जीरा powder half teaspoon, one four teaspoon turmeric powder और डालेंगे इसके अंदर हम Chaat Masala वन टीस्पून, जिससे कि बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। और साथ में जाएगा Salt. Salt यहाँ पर एज़ पर टेस्ट डालेंगे क्योंकि Chaat Masala में भी ऑलरेडी Salt है। और साथ में डालिए one tablespoon mustard oil. जब भी हम कोई चीज़ बनाते हैं, पनीर टिक्का, मशरूम टिक्का, तो उसमें हम उसका फ्लेवर देने के लिए Mustard Oil ज़रूर डालते हैं। उससे एक बढ़िया सा शाइन भी आता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो अच्छे से इन सब चीज़ों को आपको मिक्स कर लेना है। तो ये हमारी Tawa soya chaap बनाने के लिए कोटिंग परफेक्टली रेडी हो गई है। और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि हमारी क्या soya chaap अच्छे से बॉयल हो गई है। यस, टू मिनट्स हो गए हैं, ये भी परफेक्टली बॉयल है। मैं इसको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये देखिए, इसको हमने निकाल लिया है। अब आपको इसको स्टिक में से निकाल, इसको फ्रेंड्स स्टिक में से निकाल लीजिए और इसको जितना आपको साइज़ चाहिए पीसेस का उस हिसाब से इसको कट कर लीजिए। अब देखिए ये अच्छे से बॉयल हो गई है तो ईज़िली ये स्टिक में से निकल गई है। और अब हम इसको पीसेस में कट कर लेते हैं। ये देखिए, मैं इस टाइप से कितनी सॉफ्ट, कितने आराम से ये फ्रेंड्स हमारी कट हो रही है। ये देखिए कितना बढ़िया हमने इसको कर लिया। ये देखिए बिल्कुल वेजिटेरियन के लिए वेजिटेरियन है और नॉन वेज के लिए ये नॉन वेज जैसी लगेगी। देखिए कोई भी इसको खा सकता है। और प्रोटीन रिच तवा soya chaap आज हम बना रहे हैं अपनी हमारे किचन में परफेक्टली रेडी है। अब हमने जो कोटिंग बनाई थी उसमें हम डाल देंगे अपनी soya chaap जो हमने बॉइल्ड करी है और इसको अच्छे से हमें क्या करना है मिक्स, कि जिससे कि इस जो हमने कोटिंग बनाई है और वो ईज़िली अच्छे से इसके ऊपर सेट हो जाए। और आपको इसको मैक्सिमम टेन मिनट्स के लिए छोड़ देना है कि जो ऑयल का फ्लेवर, मसालों का फ्लेवर है, Hung Curd का फ्लेवर है, वो सारा इसके अंदर आ जाए। इसको टेन मिनट्स के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे और टेन मिनट्स के बाद हम इसको बनाएंगे tawa soya chaap recipe. ये देखिए टेन मिनट्स के लिए रेस्ट दीजिए इसको। टेन मिनट्स हो गए हैं, हमारी ये परफेक्टली कोटिंग में मिक्स है। अब हमें क्या करना है, एक नॉन स्टिक तवा, कोई भी तवा लीजिए और उसमें डालिए ऑयल। ऑयल यहाँ पर आपको one and half tablespoon oil use करना है, इससे ज़्यादा यूज़ नहीं करना, कोई हम डीप फ्राई नहीं कर रहे, तवा पे बना रहे हैं soya chaap. जैसे ही तवा आपका गर्म हो जाए और इसमें आप डाल दीजिए अपनी soya chaap के पीसेस को। ये देखिए जो फ्लेम है दोस्तों हाई नहीं रखना, मीडियम रखेंगे, उससे हल्का सा तेज, ना लो करना है ना हाई करना है, मीडियम टू हल्का सा तेज में जाएंगे और इसको तवे पे सेट कर देंगे सारी चीज़ों को और इसको सिकने देंगे। ये देखिए इसको मैंने लगा दिया है, कितने बढ़िया लग रहे हैं, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स, बस बनते ही मैं इसको खा जाऊं ऐसा मन कर रहा है। ये देखिए ये परफेक्टली कोट हुए हुए हैं, मस्त लग रहे हैं बहुत ही soya chaap. ये देखिए इसको हम टू थ्री मिनट्स के लिए तवे पे सेकेंगे। टू थ्री मिनट्स के बाद मैं इसकी साइड को ऐसे चेंज करती जाऊंगी। देखिए फ्रेंड्स कितने बढ़िया लग रहे हैं ना, एक तरफ से सिकते जा रहे हैं और चिपक भी नहीं रहे हैं। ऑयल भी हमने कम यूज़ किया है और प्रोटीन से भरपूर ये रेसिपी बन रही है। ये देखिए कितनी बढ़िया एक तरफ से सिक चुके हैं। अब इसी टाइप से दूसरी तरफ से भी ये रेडी हो जाएंगे और हमारे tawa soya chaap maximum ten to twelve minutes में बनकर तैयार हैं हमारी किचन में। ये देखिए दोस्तों मैं आपको एक कट करके भी दिखाऊंगी कि कितने सॉफ्ट ये बने हैं। ये देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं, अच्छे से जो कोटिंग थी हमारी वो अंदर तक सेट हो गई। चलिए फ्रेंड्स प्लेटिंग करते हैं। यहाँ पर मैंने अनियन लिया है थोड़ा सा और हमने जो तवा पे soya chaap बनाई है मस्त मस्त क्रिस्पी क्रंची प्रोटीन रिच, वो हम यहाँ पर प्लेट में लगा रहे हैं। इसको आप ग्रीन चटनी के साथ, खट्टी मीठी चटनी के साथ, किसी भी चटनी के साथ इसको आप सर्व कर सकते हैं। मैं यहाँ पर आज ग्रीन चटनी के साथ इसको सर्व करूँगी। अगर आपको शुरू से लेके आखिरी तक रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसको एंड तक देखिएगा दोस्तों और इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। जितना ज़्यादा आप शेयर करेंगे उतनी ज़्यादा ये रेसिपी आगे जाएगी फ्रेंड्स। और ये देखिए कितनी सॉफ्ट बने हैं tawa soya chaap. Hope you like the recipe.